हेलो गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही इजी तरीके से घर पर ही mava kulfi. mava kulfi बनाने के लिए सबसे पहले हमने सवा लीटर जितना दूध गर्म करके रखा है। इस दूध को हमने एक उबाल आने तक गर्म कर दिया है। kulfi बनाने के लिए हमें थोड़ा सा गाढ़ा दूध चाहिए, इसलिए हमें जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए तब तक के लिए हम इसको गर्म करना है और इसमें हमें बीच बीच में चलाते रहना है। यह हम दो प्रकार की कुल्फियाँ बना रहे हैं। तो सबसे पहले हम पिस्ता लेंगे, उसमें हम ये गर्म दूध ऐड कर देंगे और इसको भिगो देंगे और थोड़ी सी केसर की पत्तियाँ लेंगे, उसमें भी ये गर्म दूध ऐड कर देंगे, जिसकी वजह से केसर का बहुत ही अच्छा कलर आ जाए। अब जो हमने गर्म करने के लिए दूध रखा है उसमें आप अपने स्वाद के अनुसार चीनी मिला देंगे। यहाँ हमने चार टेबलस्पून जितनी चीनी मिलाई है। आपको अगर थोड़ी सी कम लगे तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। दूध उबालते समय पतीले में थोड़ी सी मलाई की परत जम जाती है, तो इस मलाई की परत को भी हमें बीच बीच में निकालते रहना है। इस kulfi के लिए हमने यहाँ पर सवा लीटर दूध के सामने सौ ग्राम जितना मावा लिया है। आप इसमें कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसको ग्रेटर की मदद से हमने छीन लिया है। जब दूध कम हो जाए तब हम इस मावे को इसमें ऐड करेंगे। थोड़ा थोड़ा करके हम डालेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। बाकी का सारा मावा इस तरह से हमने डाल दिया है और एक बार इस दूध में इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। दूध हमारा थोड़ा सा गाढ़ा था और मावा डालने के बाद ये काफ़ी गाढ़ा हो जाएगा। दूध काफ़ी गाढ़ा हो जाए तब इसका हम गैस बंद कर देंगे और इस दूध को हम ठंडा करने के लिए रख देंगे। ठंडा हो जाने के बाद ही बाकी की प्रोसीजर हम करेंगे। ठंडा हो जाने के बाद इसको मिक्सर ग्राइंडर के जार में एक बार ग्राइंड कर देंगे। हम यहाँ पर दो प्रकार की कुल्फियाँ बना रहे हैं, तो इसको हम दो भाग में डिवाइड कर देंगे। तो पहले हम केसर जो हमने पहले से मिक्स कर दिया था और पिस्ता को हम ग्राइंड कर देंगे। एक में हम केसर डाल देंगे और दूसरे में हम पिस्ता की पेस्ट डाल देंगे और दोनों को अच्छी तरह से हम मिक्स कर देंगे। पिस्ता की kulfi में हम थोड़ा सा हरा रंग ऐड करेंगे। बाजार में जैसी हरे रंग की कुल्फियाँ मिलती है वैसे ही हम करेंगे। आपको इसको स्किप करना है तो वो भी कर सकते हैं। इसमें हम थोड़े से पिस्ता ऐड करेंगे।
सबसे पहले हम मोल्ड में पिस्ता की kulfi का मिश्रण डाल देंगे। एक एक करके हम सारे मोल्ड में ये डाल देंगे।
सारे मोल्ड में भर जाने के बाद आप कोई ग्लास कंटेनर में या कोई मटके में भी आप इसमें भर सकते हैं। और ऊपर से हम थोड़े से पिस्ता गार्निश करेंगे और बाकी के मोल्ड में हम केसर का मिक्सचर ऐड कर देंगे।
kulfi को जमाने के लिए फ्रीज़र में हमें सात से आठ घंटे तक रख देना है।
kulfi जम जाए तो सबसे पहले इसको हम पानी में रख देंगे, जिससे वो आसानी से जल्दी से निकल जाए। ये बन गई हमारी पिस्ता kulfi और ये है केसर kulfi. तो आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा ये आप कमेंट करके ज़रूर बताइए।
ये बन गई हमारी मटका kulfi. Let's enjoy. आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो इसको लाइक कर दीजिए और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। और ऐसे ही नए नए वीडियो देखने के लिए अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दीजिए। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।